नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने चैनल एस्टोलोजिकल गुरुजी में और हमसे जुनने के लिए हमारे चैनल को सस्क्राइब कर सकते हैं और साथ में ही बिल आइकन को दबाए जिससे आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके दोस्तों सबसे पहले आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाते हैं तो पनी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए तो चलिए सुरू करते हैं आज का वीडियो व्रेश के नीचे पानी डालने से सबसे उचे पते पर भी पानी पहुंच जाता है उसी प्रकार प्रेम पुरुवक किये गय कर्म पर मात्मा थक चरूर पहुंच जाती हैं सेवा सभी की करिये मगर आसा किसी से भी ना रखिये क्योंकि सेवा का सही मुले भगवान ही दे सकत और अर्ष तक जाती है जो वेक्ती आपको अपनी हर बात बता सकता है तो समझ लो वेक्ती आप पर खुद से भी जादा विश्वास करता है गलती चाहे किसी की भी हो जुकता हमेशा वही है जिसे रिष्टो की कदर और दिल में फिक्र हो किसी ने मुझसे पूछा वादे और यादे में क्या अंतर है मैंने सिर्फ इतना कहा वादे इंसान तोरता है और यादे इंसान को तोरती है संसकारों से बरी कोई वसीहत नहीं और इमांदारी से बरी कोई विरासत नहीं चोथ्या बारिस तो नहीं रोक सकता किन्तु बारिस में खरे होने का साहस जरूर देता है। ठीक उसी तरह आत्म विश्वास सफलता की गारेंटी तो नहीं किन्तु संघर्ज करने की प्रेणा अवस्य देता है। दूसरों से पहले खुद के अंदर भी एक बार झाक लिया करो। क्या पता खोट खुद में हो और दोस किसी और को दे रहे हो। नसीब बनकर कोई जिन्दगी में आता है। फिर खुआ बनकर आगों में समा जाता है। यकिन दिलाता है कि वो हमारा है फिर ना जाने क्यूँ व बात भूल जाया करते थे, दुनिया कहती थी कि याद करना सीखो, बरे हुए तो हर बात याद रहती है, दुनिया कहती है कि भूलना सीखो, नादान है वो लोग जो माबाप का अपमान करते हैं, माबाप तो वो रतने हैं जिने भगवान भी परणाम करते हैं, मुफ्त में सिर आगाम बहुत है अपनों के अपनों पर इंचाम बहुत है किसी कायतों का दौर देखता हूं तो थमसा जाता हूं लगता है उम्र कम है और इंतिहान बहुत है अक्सर जूते इंसान की बाते मिठी होती है और सचे इंसान की बाते कर भी होती है मैं रास्ते से गुजर रहा था क इस सामने से एक व्यक्ति मिल गया, वो मुझसे कहा कि मजे में हो, मैंने जवाब दिया, आनन्द में हो, तो उन्होंने कहा, दोनों में क्या फर्क है, तो व्यक्ति को बताना पड़ा, कि मजे के लिए पैसे चाहिए, और आनन्द के लिए परिवार और मित्र चाहिए, मत से फे पिर्वें बहुत करंत कीजिए, क्योंकि ना जाने किसी की दूआ खाली जाती है और ना किसी की बद्दूआ। दो ही चीज ऐसी है जिने देने में किसी का कुछ नहीं जाता। एक मुस्कुराहट और दूसरी दूआ हमेशा बाढ़ती रही हमेशा बढ़ती रहेगी। पसीना उम्र भरका उसकी गोद में सूख जाएगा, हम सफर क्या चीज है, ये बुड़ाफे में समझ जाएगा, मजाक करना मिजाज है हमारा, इसे हमारी ना समझी ना समझे, आपकी गलतियों को नजर अंदाज कर देती हैं, इसे हमारी ब्यकूपी ना समझे, आपकी तो सह जाती हैं, इसे हमारी कमजोरी ना समझे, हमें रिस्तों की कदर है, इसे हमारी मजबूरी ना समझे, दुनिया दारी सवर वह हुआ, तो ये पता चला, कि जिसम में जमीन होना उतना जरूरी नहीं है, जितना की जेव में पैसा होना जरूरी है, इंसान हस तो किसी के भी स सामने सकता है लेकिन रोता सिर्फ उसी के सामने हैं जिसे वह सच्ची महबत करता है। जीवन में इतना कमाओं कि वेटी की साधी में दहेज मांगने की नौबत ना आए और वेटी को इतना पढ़ाओं कि दहेज देने की जरूरत ना परे। इंसान की सोच भी अजीव है। काम्यावी मिले तो अपनी अकल पर खुस होता है और परसानी आए तो अपनी नसीब को दोस्त देता है। खोई हुई दौलत, भूली हुई विद्या, खोया हुआ स्वास्ते फिर भी लोट सकते हैं पर खोया हुआ समय फिर नहीं लोटता। दिल दुखाने वाली बात किसी से मत किया करो क्योंकि दोस्तों वक्त गुजर जाता है मगर बात ही याग रह जाती है। जिन्दगी कभी किसी की आसान नहीं होती, इसे आसान बनाना परता है। कुछ नजर अंदाज करके, कुछ बरदास करके, कुछ मेहनत करके और कुछ सही समय पर सही फैसले करके। दोस्तों यदि आपको यह वीडियो अची लगी हो तर वीडियो को लाइक करे और कॉमेंट बॉक्स में जय महाकाल लिखे और अपने दोफ्तों के साथ ज्यादा से ज्यादा से शेयर करे और हमारे चैनल को सस्क्राइब करे। धन्यवाद दोस्तों